रामायण में वर्णित राम सेतु का वजूद आज भी मौजूद है और आधुनिक विज्ञान के लिए कौतूहल का विषय बना हुआ है। आइए जानते हैं राम सेतु से जुड़ी कुछ दिलचस्प बातें। राम सेतु या रामा का पुल तमिलनाडु में पम्बन द्वीप को श्रीलंका के मन्नार द्वीप से जोड़ने वाले समुद्र के पार बनाया गया है। यह पुल 50 किलोमीटर लंबा है और मन्नार की खाड़ी को पुल स्ट्रेट से अलग करता है। राम सेतु को एडम ब्रिज, नाला सेतु और सेतु बांदा भी कहा जाता है। इस पुल को कथित तौर पर 15वीं शताब्दी तक पैदल चलने योग्य माना जाता था, जब तक कि तूफान ने चैनल को गहरा नहीं किया। मंदिर के रिकॉर्ड से पता चलता है कि राम सेतु 1480 तक समुद्र तल से पूरी तरह ऊपर था, जब यह उस चक्रवात से टूट गया जो इस क्षेत्र से टकराया था। पुल का उल्लेख पहली बार वाल्मीकि रामायण में किया गया था, जो एक हिंदू महाकाव्य है और माना जाता है कि यह भगवान राम की वानर सेना द्वारा बनाया गया था, जो नाला से लंका तक पहुंचने और रावण के चंगुल से अपनी पत्नी सीता को बचाने का निर्देश साथ आया था। वैज्ञानिक अध्ययनों से पता चलता है कि पुल चूना पत्थरों के शोलों से बना है और प्रवाल भित्तियों का एक रैखिक अनुक्रम है। यह तैरती चट्टानों से बना है जो रामेश्वरम में बिखरी हुई पाई जाती हैं और वैज्ञानिक सिद्धांतों से पता चलता है कि कुछ ज्वालामुखी चट्टानें पानी पर तैरती हैं। ओइनोग्राफी के शोध से पता चला है कि यह पुल 7000 साल पुराना है, जो धनुष योग्य और मन्नार द्वीप के पास समुद्र तटों के कार्बन डेटिंग के साथ रामायण की कथित तिथि के साथ है। हिंदुओं का मानना है कि राम सेतु एक पवित्र स्थल है और इसलिए इसके ऊपर कोई पुल नहीं बनाया जाना चाहिए। विज्ञान के दृष्टिकोण से पुल हजारों वर्षों से मौजूद प्राकृतिक भित्तियों को नष्ट कर सकता है।